आज हम बहुत ही मज़ेदार और यूनिक रेसिपी लेके आए हैं, जिसको आप देखते ही यही बोलोगे कि प्लेट में नहीं, प्लेट को ही खा जाऊँ। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक कटोरी मैदा और थोड़ा सा यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डालेंगे और थोड़ी सी नमक डालेंगे। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह से मुट्ठी बनना चाहिए। अब यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर जैसा समोसा का आटा लगाते हैं ना, उसी तरह इसका आटा लगा लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आटा लगा लिया है। अब इसे ढककर हम 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि आटा अच्छा से फूल जाए। अब यहाँ पे देखिए आटा अच्छी तरह से फूल गया था तो मैंने इसे अच्छे से मिलाते हुए इसका पेड़ा बना लिया है और जैसे रोटी बेला जाता है वैसे बेल लेंगे, पूरे चकले का बेल लेंगे, बहुत बड़ा रोटी बेलेंगे ताकि पूरा चकला फैल जाए। देखिए इस तरह से। अब क्या करेंगे, एक प्लेट लेंगे, कोई भी नॉर्मल प्लेट लेना है, इस तरह का होना चाहिए। ये देखिए इस तरह का प्लेट होना चाहिए। अब इसमें थोड़ा सा तेल लगा देंगे ताकि ये प्लेट पूरी तरह से चिकना हो जाए। हम जो रोटी इस पे रखने वाले हैं, जो बड़ा सा हमने रोटी बनाया है, उसमें चिपके ना, तो इस पे हम रख देंगे अच्छी तरह से और इस पे अच्छे से दबाते हुए इस तरह से देखिए, ताकि प्लेट में रोटी अच्छी तरह से चिपक जाए। देखिए इस तरह से दबाते हुए करेंगे तो पूरी तरह से जो रोटी है प्लेट में चिपक जाएगा। अब क्या करेंगे, आप देख सकते हैं किनारे किनारे जो आटा है प्लेट का नीचे आ गया है। अब इसे चाकू की मदद से, कोई भी चाकू ले लीजिएगा, उसको धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता काट के निकाल देना है, क्योंकि ये एक्स्ट्रा है, हमें इसकी जरूरत नहीं है, हमें प्लेट का शेप देना है। इसे काट के आप निकाल देंगे तो बहुत ही सुंदर शेप आ जाएगा प्लेट का। ये देखिए इस तरह से हमें निकाल देना है आटे को। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने प्लेट का शेप दे दिया है। ये देखिए कितना सुंदर अभी से ही लग रहा है ना। आप कोई भी फोर्क ले लीजिए इस तरह से और उसमें होल कर दीजिए इस तरह से, ताकि जो पूड़ी है, रोटी है, पूड़ी जो भी बोलिए आप, और फूले नहीं। ये देखिए इस तरह से कर देंगे तो तेल में ये जाएगा तो फूलेगा नहीं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने प्लेट में अच्छी तरह से होल कर लिया है और यहाँ पे तेल गरम है। आहिस्ता से डालेंगे, नहीं तो तेल आपके चेहरे पे भी पड़ सकता है, तो ये बात को आप ध्यान में रखिएगा। और थोड़ी देर के बाद ही अपने आप प्लेट पूड़ी छोड़ देता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब किसी भी चीज की मदद से आप प्लेट को हटा दीजिएगा और अच्छी तरह से तेल में दबाते हुए कलछी की मदद से इसको अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे। फ्लेम को मीडियम ही रखना है, हाई नहीं करना है, नहीं तो कच्ची रह जाएगी पूड़ी अंदर से।
अब इसे हम पलट देते हैं अच्छी तरह से ताकि ये दोनों तरफ से अच्छी तरह क्रिस्पी हो जाए। तो यहाँ पे देखिए आप गोल्डन ब्राउन हो गया है दोनों तरफ से हमारी जो प्लेट की शेप की पूड़ी है बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और अच्छी तरह से हम ठंडा कर लेंगे। अब यहाँ पे मैंने छोले बनाए हैं, मटर के छोले हैं, आप चना का छोले पसंद करते हैं तो वो डाल दीजिए इसमें। आलू की टिक्की मैंने बनाया है तो इसे भी हम डाल देते हैं। और यहाँ पे मैंने काला नमक डाला है, थोड़ा सा प्याज, थोड़ी सी हरी मिर्च, थोड़ा सा टमाटर, थोड़ा सा धनिया पत्ता और यहाँ पे चटनी जाएगा इमली का और यहाँ पे ग्रीन चटनी यानी धनिया की चटनी और यहाँ पे थोड़ा सा दही और यहाँ पे डाल देंगे हम थोड़ा सा आमचूर पाउडर। अब यहाँ पे थोड़ा सा जाएगा लाल मिर्च पाउडर। अब यहाँ पे थोड़ी सी जाएगी बूंदी और यहाँ पे थोड़ा सा भुजिया। तो ये लीजिए हमारी यूनिक और बहुत ही स्पेशल प्लेट चाट बनके रेडी है। आपको ये कैसी लगी रेसिपी हमें कमेंट जरूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.